नमस्कार साथियों, मैं हूं अविनाश शर्मा। स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel positive builders में। आज मैं आपको बताऊंगा नकली व असली स्टील के बीच में क्या अंतर होता है, किस तरह से हम जो है उसकी पहचान कर सकते हैं। तो आज की वीडियो जो है, आज की जानकारी आपके लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। अगर आप अपना घर बनाना चाहते हैं, किसी तरह की कोई बिल्डिंग की कंस्ट्रक्शन करना चाहते हैं, तो आज इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें। आपके बहुत सारे डाउट जो है वो क्लियर होने वाले हैं और क्रैक जैसी समस्याएँ आपके घर में नहीं आएंगी अगर आप इस वीडियो को अंत तक देखते हैं। तो वीडियो पर बने रहें। आइए शुरू करते हैं आज की वीडियो को बिना समय गवाए। तो जैसे ही आप Steel Bar को देखते हैं, जैसे कि वीडियो में आपको दिखाया जा रहा है, तो सबसे पहले आप क्या चेक करेंगे, उसकी ब्रांडिंग चेक करेंगे। देखिए आप देख सकते हैं कि यहाँ पर जो है वो ये बार यहाँ पर दी गई है, इसके ऊपर क्या-क्या मेंशन है उसके बारे में आपको जानकारी दूंगा और किस तरह से जो है वो आप चेक कर सकते हैं कि ये बार जो है वो अच्छी क्वालिटी की है या फिर नहीं, ये जो सरिया है वो अच्छी क्वालिटी का है या फिर नहीं। तो किस तरह से चेक करेंगे, ब्रांडिंग सबसे पहले हम चेक करते हैं कि ब्रांड क्या है। देखिए जैसे कि आप देख सकते हैं कि यहाँ पर जो है वो Steel Bar के ऊपर जो है वो ब्रांड का नाम जो है वो मेंशन होता है, किस ब्रांड का ये स्टील है उसका नाम यहाँ पर आप देख सकते हैं, टाटा टिस्कॉन जो है वो ये ब्रांड है। उसके बाद क्या है, देखिए उसके बाद एक महत्वपूर्ण जो आपको बात बताने जा रहा हूँ ग्रेड के बारे में। देखिए उसके बाद ग्रेड दिया होगा, ग्रेड कैसे दिया होगा, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं कि एफ ई पाँच सौ पचास या फिर पाँच सौ इस तरह से जो है उसका ग्रेड मेंशन होगा। सबसे पहले समझेंगे कि यहाँ पर जो एफ ई है वो क्या है। तो एफ ई जो है वो आयरन का रासायनिक नाम होता है, तो यहाँ पर एफ ई दिया गया है। इसके बाद जो है वो 550 यहाँ पर देख सकते हैं, तो ये जो है वो स्टील का ग्रेड है और इसका जो कनेक्शन है वो यील्ड स्ट्रेंथ से है। देखिए आपके स्टील की यील्ड स्ट्रेंथ जो है, कितना प्रेशर या फिर कितना लोड जो है वो आपका स्टील जो है वो सहन कर सकता है, रेजिस्ट कर सकता है। तो 550 जो है वो उसकी यील्ड स्ट्रेंथ है। तो इस तरह से जो है वो यहाँ पर आपके Steel Bar के ऊपर जो है वो मेंशन होती है, यील्ड स्ट्रेंथ मेंशन होती है, उसका ग्रेड मेंशन होता है, सुपर डक्टाइल है या फिर डक्टाइल है, इस तरह से सब सभी चीज़ें जो है वो मेंशन होती है। आगे मैं आपको वीडियो में सभी चीज़ों के बारे में बता दूंगा। सबसे पहले आपको ध्यान रखना है कि इंडियन स्टैंडर्ड कोड के अनुसार, बिल्डिंग बायलॉज के अनुसार हम जो है वो बिल्डिंग की कंस्ट्रक्शन करना चाहते हैं तो वहाँ पर 415 ग्रेड से नीचे के ग्रेड के सरिया का इस्तेमाल नहीं करेंगे। सबसे पहले ये ध्यान देना है। तो जब भी आप बिल्डिंग बनाएं 415 या उससे ऊपर 500, 550 इस तरह के ग्रेड का स्टील का इस्तेमाल करें। वीडियो में आगे बढ़ते हैं और अब आप ध्यान देंगे कि 550 या फिर 500 ग्रेड के बाद जैसे ही आपने अपनी बार के ऊपर पढ़ा कि 550 ग्रेड का है, उसके बाद क्या मेंशन किया जाता है, कुछ इस तरह से जो है वो लेटर यहाँ पर मेंशन होते हैं, एस डी या फिर डी। एस डी का मतलब है कि आपकी Steel Bar जो है वो सुपर डक्टाइल है और डी का मतलब है कि आपकी बार जो है वो डक्टाइल है। डक्टिलिटी से अर्थ ये है कि आपके Steel Bar में जो है वो लचीलापन कितना है। तो सुपर डक्टाइल है तो और भी ज़्यादा जो है वो डक्टिलिटी है उसमें, और भी अच्छी क्वालिटी का है और डक्टाइल है तो लचीलापन है उसमें। तो जितना लचीलापन आपकी Steel Bar में होगा, जब हम डेवलपमेंट लेंथ प्रोवाइड करते हैं बीम्स में, कॉलम में, एल शेप में जब हम जो है वो बार्स को मोड़ते हैं, क्योंकि बहुत बार जो है वो बिल्डिंग्स के कामों में, जैसे कि कॉलम में जो है वो स्टील को मोड़ा जाता है। जब हम टाइल्स बनाएंगे, स्टिरप्स बनाएंगे, वहाँ पर आपने देखा होगा हुक जो प्रोवाइड की जाती है उसमें स्टील को मोड़ा जाता है 135 डिग्री के एंगल पे उसका जो एंगल होता है हुक का। तो इस तरह से जो है वो अलग-अलग मेंबर में अलग-अलग स्टील के मेंबर होंगे, वहाँ पर जो है वो डेवलपमेंट लेंथ प्रोवाइड की जाएगी और डेवलपमेंट लेंथ में जो है वो आपके Steel Bar को मोड़ा जाता है। तो मोड़ने में जो है वो अगर आपके Steel Bar में डक्टिलिटी होगी, लचीलापन होगा, तभी वो मुड़ पाएगा, नहीं तो उसके बीच में जो है वो क्रैक आ जाएंगे। इस तरह का जो रेनफोर्समेंट है, सरिया है, वो आपकी बिल्डिंग के लिए, आपकी कंस्ट्रक्शन के लिए बेहतर नहीं है। तो डक्टाइल आपका जो है वो रेनफोर्समेंट होना चाहिए, आपका स्टील जो है, आपका सरिया जो है वो लचीला होना चाहिए, उसमें लचीलापन होना चाहिए, डक्टिलिटी होनी चाहिए। तो इसी चीज़ को वहाँ पर जो है वो मेंशन किया गया है कि आपका स्टील जो है वो सुपर डक्टाइल है या फिर डक्टाइल है। इसी के साथ जो है वो आपकी Steel Bar के ऊपर जो है वो स्टील का डाया कितना है, स्टील की मोटाई कितनी है, जो आपकी Steel Bar है उसकी मोटाई भी वहाँ पर मेंशन की गई होती है। जैसे कि आप वीडियो में देख रहे हैं कि 16 एम एम का सरिया होगा तो वहाँ पर 16 एम एम लिखा हुआ होगा, 20 एम एम का सरिया होगा तो 20 एम एम लिखा होगा। और इस तरह से जो है वो आपके Steel Bar की मोटाई भी वहाँ पर जो है वो मेंशन की गई होगी Steel Bar के ऊपर। तो इस तरह से आप जो है वो चेक करते रहें और आपको पता चलता जाएगा कि आपकी Steel Bar जो है वो कैसी है, मजबूत है, सुरक्षित है, डक्टाइल है, या फिर आपको जो है अगर उसमें आप जब बेंड करोगे, जैसे कि आप अपने स्टील को चेक करना चाहते हैं तो 180 डिग्री पे आप 180 डिग्री के कोण पे अपनी Steel Bar को बेंड करें। अगर उसके पीछे या फिर जहाँ पर बेंड हो रहा है उसके बैक साइड या फिर इनर साइड जो है उसके सरफेस पे किसी तरह के कोई क्रैक आते हैं, वहाँ से वो टूट जाता है, तो वो स्टील जो है वो बेहतर स्टील नहीं है, अच्छी क्वालिटी का स्टील नहीं है। ऐसे स्टील का आप जो है वो कभी भी इस्तेमाल ना करें, इस बात का आपको हमेशा ध्यान रखना है। इस प्रकार से जो है वो आप नकली व असली सरिये के बीच के डिफरेंस को जान सकते हैं, उसके अंतर को पहचान सकते हैं, स्टील की क्वालिटी को पहचान सकते हैं। तो इस तरह से 180 डिग्री पे आप जो है वो स्टील को मोड़ें, अगर आपका स्टील टूट रहा है तो वो स्टील जो है वो अच्छा नहीं है। इसी के साथ आपने देखा होगा कि आपके Steel Bar के ऊपर, सरिया के ऊपर जो है वो इस तरह से जो है वो लाइनिंग की गई है, लाइंस डाली गई हैं, इस तरह के पैटर्न बनाए गए हैं। इन्हें हम जो है वो रिब्स कहते हैं। देखिए रिब्स का क्या काम होता है, बॉन्डिंग का काम होता है। स्टील और कंक्रीट में अच्छी पकड़ बनाने के लिए हम जो है वो रिब्स यहाँ पर प्रोवाइड करते हैं। लेकिन आपको ध्यान देना है जो अच्छी क्वालिटी का स्टील होगा, जो सरिया होगा, उसमें जो रिब्स हैं वो ट्रैवर्स पैटर्न में होंगी। आपको जो है वो एक्स पैटर्न में इस तरह के रिब्स वाला अगर कोई सरिया है उसे ना खरीदें, जो ट्रैवर्स पैटर्न में जो स्टील में जो है वो रिब्स हैं, उसी सरिया को आपको ख़रीदना है। दो तरह की रिब्स होती हैं, एक ट्रैवर्स पैटर्न में जो रिब्स होती हैं वो होती हैं और एक जो है वो लॉन्गिट्यूडनल रिब्स होती हैं कि जहाँ पर जिस तरफ जो है वो लॉन्गिट्यूडनल आपकी रिब्स होंगी वहाँ से सरिये को नहीं मोड़ना है। जो दूसरी तरफ जो है दो तरफ से जो है वो लॉन्गिट्यूडनल रिब्स होती हैं और दो साइड से जो है वो नहीं होती, तो जिस साइड से लॉन्गिट्यूडनल रिब्स नहीं है वहाँ से आपको जो है वो स्टील को बेंड करना है। और अगर आप जो है वो लॉन्गिट्यूडनल रिब्स की तरफ से स्टील को मोड़ते हैं तब वो स्टील जो है वो ज़रूर टूटेगा, तो आपको इस बात का भी ध्यान रखना है। इस चीज़ को ध्यान में रखकर ही आप जो है वो स्टील की क्वालिटी को चेक कर सकते हैं 180 डिग्री एंगल पे मोड़ने के बाद। अब आप सोच रहे होंगे कि टीएमटी बार की ही मैं प्रमोशन कर रहा हूँ, इसके बारे में बता रहा हूँ, कोई ऐसा और ब्रांड है जिसकी जानकारी मैं आपको दे सकूँ जो अच्छा स्टील है। तो देखिए, ऐसा नहीं है कि मैं इस ब्रांड की प्रमोशन कर रहा हूँ, मैंने जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा इसी स्टील का कंस्ट्रक्शन के दौरान जो है वो इस्तेमाल किया है और मैंने ये पाया है कि जब भी मैंने डेवलपमेंट लेंथ प्रोवाइड की गई है या फिर कंस्ट्रक्शन में जब भी डेवलपमेंट लेंथ प्रोवाइड की जाती है कॉलम्स में, फुटिंग में या फिर आपके बीम में, तो वहाँ पर मोड़ने के बाद, स्टील को मोड़ने के बाद जो है वो cracks नहीं आए हैं, स्टील नहीं टूटा है। तो इसी कारण मेरा इस ब्रांड के ऊपर जो है वो विश्वास बन चुका है कि इसमें जो है वो इस तरह की प्रॉब्लम्स नहीं है, तो इसलिए मैं टीएमटी बार का इस्तेमाल कर रहा हूँ। और जैसे ही टीएमटी बार को बनाया जाता है तो जब गर्म होती है आपकी टीएमटी बार, उसे ठंडा करने के लिए जो है वो हाई प्रेशर वाटर से जो है उसके ऊपर छिड़काव किया जाता है पानी का, वाटर का, जिसकी वजह से बाहर की जो सतह है टीएमटी बार की वो काफ़ी स्ट्रॉन्ग बनती है और अंदर की जो सतह है वो डक्टाइल होती है। तो आपका स्टील जो है वो जो टीएमटी बार है वो मजबूत भी है, उसकी स्ट्रेंथ भी ज़्यादा है, इसी के साथ जो है वो डक्टाइल भी है, उसमें लचीलापन भी है। तो साथियों, आप इन सभी बातों से नकली सरिया और असली सरिया की पहचान कर सकते हैं। आज की जानकारी आपको कैसी लगी? अगर आपको आज की जानकारी अच्छी लगी है तो प्लीज़ हमारे YouTube चैनल positive builder को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि इस तरह की महत्वपूर्ण जानकारी आपको समय पर मिलती रहे। धन्यवाद। आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय। आपका दिन शुभ हो।